नमस्कार, मैं हूं अनुराग, आप देखना शुरू कर चुके हैं ANT national. आज पहला कार्यक्रम हम लेके आ रहे हैं जो पार्षद और चेयरमैन से रिलेटेड रहेगा। हमारे साथ इस कार्यक्रम में जो पहले मेहमान हैं वो हैं नितेश शर्मा, जाने माने चेहरे हैं शहर के। पहले जो चेयरपर्सन जो प्रतिनिधि हैं वो भी रह चुके हैं, चेयरमैन रह चुके हैं ये लोग, और बार बार इनके वार्ड से जो पार्षद चुने जाते हैं, इनके परिवार से ही चुने जाते हैं। तो आज इनसे बात करेंगे। अभी दावेदारी ये ठोकने वाले हैं चेयरमैन की, आखिर क्यों ये चेयरमैन की दावेदारी ठोकने वाले हैं, किनके साथ इनका मुकाबला रहेगा, इन सभी बातों पे आज करेंगे चर्चा। स्वागत करते हैं नितेश जी आपका ANT national पर। सबसे पहले तो
नमस्कार अनुराग जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, क्या है चेयरमैन बनने की, किस लिए आप सोच रहे हैं?
नहीं, बनने की बनाना तो जनता ने है और शहर का विकास ही है लक्ष्य,
हम्म।
यही है जी।
विकास आपका भी दौर था, उस दौर में विकास की बात करें तो किस तरह से कार्य किए थे?
शहरवासी याद करते हैं उस कार्यकाल को, सफाई के मामले में, सड़कों के मामले में जो आज की परिस्थितियां हैं, खुद चेयरमैन प्रतिनिधि के या नगर परिषद कार्यालय के माध्यम से पता लगा है कि डेढ़ अरब रुपए शहर में लग गए हैं। और हमारा जब आप बजट निकाल के देखोगे उस दौर का, तो वो बजट तो बहुत कम था, बहुत कम बजट था, इसके मुकाबले बहुत कम था।
हम्म।
तो उसके हिसाब से जो जो उस टाइम की परिस्थितियां थी या जो हमारा कार्यकाल रहा, हम उससे संतुष्ट हैं। और शहरवासी भी हमें बताते हैं कि आपका कार्यकाल अच्छा था।
नहीं, देखने को तो उस दौर में भी लगता था कि ये रोड तब भी बन नहीं बना था, उस दौर से पड़ा हुआ था, लेकिन अब भी वही हालत इस सामने वाले रोड की है।
आप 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 देखिए, आप देखिए, बात सिर्फ इस एक रोड की नहीं, अगर आप, मैं आपको बता रहा हूँ कि अब आप इस रोड को देखिए कि लगभग पाँच साल का तो पूरा कार्यकाल चेयरमैन नगर परिषद का पूरा होने को है।
आपके दौर की बातें हैं वो तो। और भी शहर में बार बार रोड उखड़ते थे।
दूसरी बात, लगभग डेढ़ पौने दो साल से हांसी शहर में भाजपा के विधायक हैं। उसके बाद भी आप ये देखिए कि क्या हालत है शहर के। आप कोई सड़क देख लीजिए, आप जीन चुंगी से आ जाइए शहर के अंदर, एंट्रेंस करिए, सड़क देखिए। आप अंबेडकर चौक से शहर के अंदर एंट्रेंस करेंगे, आप सड़क के हालात देखिए। आप भिवानी रोड से शहर के अंदर एंट्रेंस करेंगे, सड़क के हालात देखिए। आप सिसाई पुल से एंट्रेंस करेंगे, सड़क के हालात देखिए। तो शहर की किसी भी मतलब रास्ते से आप शहर के अंदर आएंगे, डेढ़ अरब रुपए लगने के बाद शहर के मुख्य मार्गों की जो हालात हैं वो बताती है कि क्या विकास हुआ है।
तो आप मानते हैं ये विकास नहीं हुआ है? दावेदारी तो चल रही है कि हमने हमसे ज़्यादा विकास अभी जो नगर परिषद चेयर पर्सन प्रतिनिधि हैं वो कह रहे हैं हमसे ज़्यादा विकास तो अभी तक किसी ने किया ही नहीं।
देखिए अनुराग जी, वो अपने विवेक से कह रहे हैं जो बात, अब इस बात का फैसला तो जनता करेगी। अब जो आगामी नगर परिषद चेयरमैन के चुनाव होंगे उसके अंदर रिजल्ट आएगा कि किसने विकास किया है, कौन लोगों से जुड़ा हुआ है, कौन लोगों की दुख तकलीफ के अंदर शामिल रहता है, तो ये चीज़ें तो जनता बताएगी।
तो आप किस कितना प्रबल मान रहे हैं अपने आप को?
देखिए, मेरे प्रबल मानने से कुछ नहीं होता। लोग, जनता जब हमें प्रबल मानेगी तो ही हम प्रबल होंगे। बाकी ये है कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, भाई दीपेंद्र सिंह हुड्डा, कुमारी शैलजा जी के आशीर्वाद से हांसी नगर परिषद चेयरमैन का चुनाव लड़ूंगा कांग्रेस के निशान पर। और बाकी जनता का आशीर्वाद तो उनसे भी, टिकट से भी सर्वोपरि है, तो उस आशीर्वाद की आवश्यकता तो सबसे पहले रहेगी। अगर ये सब ठीक रहता है तो शहर में अच्छा करने का मन है, परमात्मा शक्ति प्रदान करे।
टिकट नहीं मिलती जैसे कांग्रेस की, तब तब क्या करेंगे? तब भी चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, उसका फैसला पहली बात तो मुझे नहीं लगता कि वे हमें टिकट नहीं मिलेगी। मैं आश्वस्त हूँ, हाईकमान की तरफ से भी आश्वस्त हूँ। और दूसरी सूरत ये है कि अगर टिकट नहीं मिलती है, कोई ऐसे किंतु परंतु रहता है, तो उसमें हमारे जो नेता हैं चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, माननीय कुमारी शैलजा जी, भाई दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी और श्री सुमन शर्मा जी, जो फैसला वो लेंगे उसी फैसले के अनुरूप चलेंगे जी। हम लोग पॉलिटिकल लोग हैं, लेकिन जो लोग पॉलिटिकल नहीं हैं, पंचायती लोग हैं, शहर के एक्चुअली भला करने वाले वे लोग होते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि वो लोग आगे आएँ, हर वर्ग से, हर समाज से, हर बिरादरी से। और मैं चुनाव लड़ता हूँ या एक्स वाई जेड कोई और चुनाव लड़ता है, तो अब की बार शहर में ऐसा चेयरमैन चुना जाए जो जिसकी सोच शहर के लिए अच्छी हो, जो शहर के लिए पॉजिटिव हो, तो वो पंचायती लोग इकट्ठे होकर हर बिरादरी के उस चेयरमैन के कैंडिडेट को आगे लाएं तो ही शहर का भला हो। और शहर इलेक्शन जो हमारा है वो पैसे का इलेक्शन ना हो, वो शराब का इलेक्शन ना हो, खरीद फरोख्त का इलेक्शन ना हो, जात बिरादरी का इलेक्शन ना हो, किसी पार्टीबाजी का इलेक्शन ना हो।
हम्म।
मेरी सोच ये है कि शहर में अब की बार ऐसे ऐसा कैंडिडेट चेयरमैन बनना चाहिए जो शहर को ये बताए कि भाई ये शहर है, जो हमारे मेन मेन मुद्दे हैं। देखिए, मुझे लगता है कि डेढ़ अरब रुपया अगर शहर में चेयरमैन के पास आ जाए,
हम्म।
डेढ़ अरब, और थोड़ी सी सोच पॉजिटिव हो ना, सौ परसेंट भी नहीं कहता मैं, फिफ्टी परसेंट भी अगर सोच पॉजिटिव हो और विज़न हो और एजुकेशन हो और एनर्जी हो, तो मैं आपको श्योर, मतलब गारंटी से कहता हूँ मैं आपको कि शहर है ना, गुड़गांव नहीं तो हिसार बन जाए अपना।
तो ऐसे ऐसे मामले में जब आपको कमियां दिख रही हैं तो फिर विपक्ष की भूमिका क्यों नहीं निभा रहा विपक्ष?
क्यों नहीं निभा रहे जी? आप ये देखिए कि नगर परिषद की हाउस की मीटिंग होती है, उन हाउस की मीटिंग्स के अंदर अगर आज तक किसी ने आवाज़ बुलंद की है तो वो सुमन शर्मा जी के परिवार ने की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरी बात और रहेगी कि रोड पे भी कहीं आवाज़ उठानी होती है तो सुमन शर्मा का परिवार उठाता है।
हम्म।
कहाँ पीछे रहते हैं आप ये बताओ। लेकिन
कहीं ऐसा तो नहीं होता जो भी चेयरमैन बनेगा उसका सिर्फ खाने का काम रहेगा?
देखिए, अब वो तो उसकी सोच पे डिपेंड करता है, हर व्यक्ति की अपनी सोच है।
नहीं, हर कोई आज के दौर में देख रहे हैं मतलब चेयरमैन बनने की इतनी होड़ लगी है कि मैं चेयरमैन बनूंगा, अ, मैं चेयरमैन, तो ऐसे में कुछ लगता नहीं कि कोई झोल झाल के चलते ही इतने मतलब लोग आगे आजकल आने की कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, पांचों उंगली बराबर नहीं होती है, हाथ की पांच उंगलियां भी भगवान ने भी बराबर नहीं बनाई। अब ये तो हर व्यक्ति की मानसिकता पे डिपेंड करता है कि वो क्या सोच के राजनीति में आना चाहता है, क्या सोच के वो चेयरमैन का चुनाव लड़ना चाहता है। अब आप ये देखिए कि मेरे दादाजी स्वर्गीय श्री पंडित रतनलाल शर्मा जी चार बार पार्षद रहे, नगर परिषद के कार्यकारी चेयरमैन भी रहे। उसके बाद मेरे बाबूजी सुमन शर्मा जी भी दो तीन बार पार्षद बने, मेरी माताजी रीता शर्मा जी भी पार्षद बनी, हांसी नगर परिषद की चेयरमैन भी बनी। तो देखो, मुझे तो सेवा करने का आप ये भाव कह लो या जिस चीज़ को भी आप समझोगे वो पैतृक मिली है।
आरोप तो तब आप लोगों पे भी लगे थे कि खाने के।
पैतृक देखिए, जो कुर्सी पे होता है उस पे आरोप भी लगते हैं। दूसरी बात ये है कि आरोप साबित होना पहली बात तो ये है, और दूसरी बात, तीसरी बात ये भी बताऊंगा कि हमारे, मुझे लगता है कि हमारे पे तो कोई आरोप लगे ही नहीं थे।
हम्म।
मुझे ये लगता है क्योंकि पाँच साल का हमारा जो कार्यकाल रहा, एक आरोप भी हमारे पे नहीं लगा। तो मुझे लगता है मैं सेटिस्फाई हूँ, लेकिन हाँ, जो अपेक्षाएं थी हमारी काम करने की वो किसी न किसी कारण से वो नहीं हो पाई थी। और देखिए, पहली बार जो चेयरमैन बनता है, मान लो उस टाइम हम पहली बार चेयरमैन बने थे, तो एक तजर्बा भी मिलता है, टेक्निकली बातें भी होती है, एडमिनिस्ट्रेटिवली जो दफ्तर की जो बातें हैं वो भी बंदा सीखता है काम करने का।
हम्म।
तो मेरा खुद का भी पाँच साल का तजर्बा भी है पिछली चेयरमैनशिप में, तो मुझे लगता है कि मैं अच्छा कर पाऊँगा शहर के लिए।
कहीं विधायक भी उस टाइम पे आपसे अलग हो गए थे और क्या उस टाइम में कोई विकास में रुकावट आने का वो कारण भी था आपके कार्यकाल में?
देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं कि विधायक अगर पॉजिटिव होगा और सत्ता पक्ष का होगा तो शहर में विकास को गति मिलेगी। हालांकि एक चेयरमैन की अपनी विधायक शक्तियां हैं, चेयरमैन के पास पावर होती है काम करने की, लेकिन सत्ता से या सरकार से विधायक जुड़ा हुआ होता है। लेकिन मैं एक बात और मानना चाहता हूँ, डेढ़ पौने दो साल से विधायक भाजपा सरकार के हैं, मुख्यमंत्री भी भाजपा के हैं और चेयरमैन भी भाजपा का है। तो उसके बाद भी शहर में मतलब जो आशा थी, जिस लोगों ने जो बम्पर विधायक जी भी बाईस तेईस हज़ार वोटों से जीते हैं, लेकिन निराशाजनक माहौल है।
हम्म। तो यदि आप विपक्ष के हैं, आप बनते हैं हांसी में चेयरमैन, लोगों की जो आवाज़ है, चलो ये तो पता चलता है कि अगर किसी के साथ टक्कर होती है तो वो आप लोगों के साथ रहेगी। कांग्रेस के कैंडिडेट के आज जैसा चाहे मान ले किसान आंदोलन की बात मान ले, उससे भी लगता है कि शायद इस बार कांग्रेस जो चुनाव में परचम लहरा जाए, ऐसे में आपके पास आती है, तो क्या विपक्ष जो है पक्ष आपके बीच में रोड़ा नहीं बनेगा, विधायक जी टांग नहीं अड़ाएंगे काम में?
देखिए, अब मैं एक बात और बताऊंगा आपके, आपने बहुत अच्छा सवाल अनुराग जी पूछा है, बहुत बढ़िया।
मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि भाजपा का ही चेयरमैन है और भाजपा का ही विधायक है और भाजपा ही के मुख्यमंत्री है, तो शहर में कुछ हो गया क्या?
हम्म। हम्म।
आज शहर त्राही त्राही कर रहा है तो शहर में कुछ हो गया क्या?
हम्म।
कुछ नहीं हुआ। आप विधायक जी से पूछेंगे, मैं चैनल के माध्यम से देखता हूँ, विधायक जी कहते हैं मेरा एक साल तो कोरोना में चला गया, मेरा एक साल तो कोरोना में चला गया।
हम्म।
देखिए पता है क्या है, अब आप मेरे से कोई बात पूछना चाहेंगे कि भाई आपने ये काम क्यों नहीं किया, तो एक बहाना देना, एक्सक्यूज़ देना एक अलग बात है। काम करने की शक्ति और जज्बा अगर है, कोरोना में लोगों ने कितनी सेवा भी की है, आप ये देखो, चीज़ें सारी चली है।
हम्म।
वो दो चार पाँच महीने का एक टेन्योर था, उसके बाद आज तक ये जो काली देवी का जो रोड है जो सारा टूटा पड़ा है, आप ये देखिए कि धान उग गया, इस रास्ते के अंदर धान उगाए हैं, पेड़ पौधे लग गए हैं, दुकानदार कितने परेशान हैं, और जो रोड बनी है उस पर खाज हो गई है, बराबर वाली रोड तो बननी शुरू नहीं हुई, दूसरी रोड टूटनी शुरू हो गई है।
लेकिन आपके कार्यकाल से पढ़ाई
नहीं, हमारे कार्यकाल में ये रोड ठीक हो गया था, और जो नहीं परमानेंट ठीक रहा है।
कितने दिन के लिए?
और इस रोड में जो कमी थी, ये रोड जो फाड़ी गई है ना, जो दूसरी साइड की है, वो रोड तो बिल्कुल ठीक थी, कमी एक्चुअली उसी साइड में थी जो रोड अभी नई बनाई है इस चेयरमैनशिप के अंदर, एक्चुअली कमी उसी रोड के अंदर थी, उसको बना के फाड़ दिया गया।
हम्म।
ये बिल्कुल ठीक था, इसको फाड़ दिया गया। दूसरा, आप हमारे चेयरमैनशिप का रिकॉर्ड निकालिए कि इस सड़क को बनाने का बजट, आज जो सड़क बनाने का जो बजट है उसके सामने बहुत छोटा था, बहुत छोटा था।
चलिए ए, एक बात यहाँ पे जानना चाहते हैं, आप किन एजेंडों पे चुनाव लड़ेंगे? जनता को यदि आप बनते हैं तो किस तरह का फायदा हांसी शहर को हो पाएगा?
देखिए, मैं मेरा विज़न ये है कि शहर में एक तो जो ट्रैफिक व्यवस्था चरमराई हुई है, जैसे बड़सी गेट पे जाम लग जाता है, उमरा गेट पे जाम लग जाता है और दिल्ली गेट पे भी जाम लग जाता है, तो अब एसपी मुख्यालय एक्चुअली बन गया है, तो ट्रैफिक पुलिस की मदद हमें मिल सकती है। तो मेरा ये विज़न है कि मैं ट्रैफिक पुलिस के साथ मिलके अगर मुझे चेयरमैन बनने का मौका मिलता है तो मैं शहर में जो ये जाम की स्थिति है, एक तो इससे निजात निजात दिलवाऊँ।
लोगों को नहीं।
अच्छा, दूसरा विज़न मेरा ये है कि मैं एक अभियान चलाना चाहता हूँ शहर शहर के अंदर पेड़ पौधे का, युवाओं को साथ लेकर मैं मेरे शहर में बहुत पेड़ पौधे लगाना चाहता हूँ।
हम्म।
तीसरा विज़न मेरा ये है कि शहर के जितने भी नाले हैं, जो नाले ब्लॉक हैं, मैं सब की सफाई करवाना चाहता हूँ युद्ध स्तर पे, और सब की सफाई करा के मैं उन नालों को चा, चालू कराना चाहता हूँ, जिससे देखो बरसाती जो पानी खड़ा होता है उसके दो ही तरीके हैं निकलने के, एक सीवर और दूसरा हो गया नाले।
हम्म।
तो सीवर तो पब्लिक हेल्थ के अंडर आते हैं, उसमें हम ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं कर सकते, लेकिन जो नाले हैं हमारे शहर के, जो हमारी लाइबिलिटी बनती है नगर परिषद की, मैं उनको साफ़ कराना चाहता हूँ, और जहाँ नए बनाने की दरकार है या जिनकी लेवलिंग ख़राब है पानी के लिए, उनको ठीक कराना चाहता हूँ। और चौथा मेरा विज़न ये है कि शहर के हमारे जो मुख्य चौराहे हैं, उन चौराहों को मैं सुंदर बनाना चाहता हूँ, ताकि शहर के अगर कोई लोग बाहर के लोग आएँ या शहर के लोग आएँ तो वो अच्छे लगें।
और पांचवा, देखो सड़कें बनने का, मुरम्मत का, टूटने का, बनने का, ये काम तो चेयरमैन कोई भी बने, देखो ग्रांट भी आएगी, वो बने भी बस उसमें सिर्फ मैं पारदर्शिता लाना चाहता हूँ कि वो सड़कें इतनी मजबूत बने, कम से कम इतनी मजबूत तो बने कि अगर हमारा पाँच साल का कार्यकाल है तो वो सड़कें पाँच साल तो चले, कम से कम पाँच साल तो चले।
वो चलता है। हम्म। हम्म हम्म हम्म। तब चले।
और बात रहेगी सफाई व्यवस्था की, जो शहर को, जो शहर की दूरी है, जो शहर की मुख्य दरकार है, जिसको शहरवासी चाहते हैं, उसके लिए मैं ये चाहता हूँ कि शहर में सफाई का मैं एक ऐसा माहौल दूँ जो लोग ये कहें कि टचवुड भाई इस बंदे ने ये काम करके दिखाया।
हम्म।
ये मेरे विज़न है। और बाकी परमपिता
जनता को क्या कहना चाहेंगे अभी लास्ट में आ, हमारे चैनल के माध्यम से?
जनता को मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर मैं नगर परिषद हांसी चेयरमैन का चुनाव कांग्रेस की टिकट पे लड़ता हूँ तो आप लोग मुझे मेरे परिवार का सहयोग करें। यदि मेरे परिवार ने, मेरे बाबूजी सुमन शर्मा जी ने, मेरे दादाजी पंडित रतन लाल शर्मा जी ने आप लोगों की सेवा करी है, हमारा व्यवहार शहर के प्रति अच्छा रहा है, हमने यदि कभी जात बिरादरी की बात नहीं की, कभी गरीब अमीर की बात नहीं की, कभी छोटे बड़े की बात नहीं की, कभी ऊंच नीच की बात नहीं की, अगर हम आपको ठीक लगते हैं तो आप हमारा सहयोग करें। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि शहर की भलाई के लिए काम करूँगा, कहीं झुकूँगा नहीं, कहीं बिकूँगा नहीं, कहीं दबूँगा नहीं। अगर मुझे शहर के विकास के लिए सत्ता पक्ष की के साथ कहीं मिलके भी चलना पड़ेगा तो मैं मिलके चलने के लिए भी तैयार हूँ, और कहीं मुझे सत्ता पक्ष के आगे अड़ना पड़ा तो मैं अड़ने के लिए भी तैयार हूँ। मैं चेयरमैन बन, अगर मुझे चेयरमैन बनने का मौका मिलता है तो मैं आप ये आप लोगों को, हांसी शहर की जनता को यह विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपका सिर नहीं झुकने दूंगा। दूसरा, मैं आपको ये बहाना, मतलब ये कम से कम ये दावा करता हूँ कि मैं इस बात का बहाना नहीं बनाऊंगा कि मैं इस बात से कमज़ोर रह गया। या तो मैं शहर की भलाई के लिए चेयरमैनशिप करूंगा या फिर मैं अपना इस्तीफ़ा दे दूँगा।
देखिए हमारे साथ थे नितेश शर्मा जी। अ, अच्छी बात कही है, कोई एक्सक्यूज़ नहीं देंगे यदि मैं भविष्य में चेयरमैन बनता हूं और अपना इस्तीफा दे दूंगा। आप देखते रहिए ANT national में अनुराग सिंह। आप देखते रहिए ANT national, खबर वही जो हो सही।